Hello guys, welcome to my YouTube channel technical friend. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जो है vyom union bank application में जो है पेई कैसे ऐड करेंगे। पेई दोस्तों वो होता है जिसको आप क्लिक करके वन क्लिक में फंड ट्रांसफ़र उसके अकाउंट में पैसे भेज सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहले लॉगिन कर लीजिए और सेंड मनी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं नो बेनिफिशरी एडेड यहाँ पे दिखा रहा है, तो हमें पेई ट्रांसफ़र यहाँ पे देखने को मिलता है और जस्ट इसके नीचे सबसे नीचे मैनेज पेई का ऑप्शन मिलेगा, इस पर हमें क्लिक करना है। जैसे हम लोग मैनेज पेई के ऑप्शन पे हम क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं राइट साइड में पेई लिस्ट का ऑप्शन मिलता है और जो है लेफ्ट साइड में ऐड न्यू पेई का ऑप्शन मिलता है। ऐड न्यू पेई में आपको चार प्रकार के जो है पेई टाइप मिलते हैं, जैसे यूनियन बैंक का है या अदर बैंक का। अदर बैंक पर अगर आप लोग क्लिक करेंगे तो वहाँ पे ज़्यादा डिटेल देनी होगी, लेकिन अगर यूनियन बैंक के जो है किसी पेई को ऐड करना चाहते हैं, ये पेई का मतलब दोस्तों किसी अकाउंट को ऐड करना चाहते हैं जिसको आप जो बैंक में ट्रांसफ़र करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं वन क्लिक में कर सकते हैं। पहले आपको सारा डिटेल एक बार ऐड करना होता है। यहाँ आप देख सकते हैं अकाउंट नंबर, दोबारा अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड, इसके लिए अदर अकाउंट में करेंगे तो सब कुछ ऐड करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का करते हैं तो उसमें सिर्फ आप लोगों को यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर लिखना होगा, जो भी अकाउंट नंबर ऐड करना, अब सॉरी गाइस अपना नहीं लिखना है, जिसका ऐड करना उसका लिखना है। आप लोग जो है यहाँ पे कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए मैं क्लियर कर दे रहा हूँ। जैसे इस अकाउंट नंबर को लिख के प्रोसीड पर अगला ऑप्शन क्लिक करते हैं, ऑटोमेटिक आईएफएससी कोड और जो है पेई नेम ऑटोमेटिक यहाँ पे ये देख सकते हैं कैप्चा हो जाता है। इसके बाद इसका निक नेम कुछ रखना चाहते हैं अपने से तो यहाँ पे रख सकते हैं, वरना ये ऑप्शनल इसको ऐसे छोड़ दीजिए, नीचे प्रोसीड पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे सारा डिटेल आपको कंफर्मेशन अकाउंट डिटेल इस पर क्लिक कर देना, कंफर्म कर देना है। अगर यहाँ पे आप लोगों से ट्रांजैक्शन पिन मांगता है तो आपने जो भी ट्रांजैक्शन पिन बनाया है दोस्तों अपनी इस एप्लीकेशन के माध्यम से, वो ट्रांजैक्शन पिन इंटर करके आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे जो आपके बैंक अकाउंट में रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी आएगा, छः अंकों का ओटीपी को आप लोगों को यहाँ पे इंटर करना है। इसके बाद आप लोगों को सबमिट कर देना है। ओटीपी यहाँ पे देख सकते हैं आया हुआ है, हम ओटीपी देख लेते हैं क्या है। ओटीपी को हम यहाँ पे इंटर कर देते हैं। ओटीपी को जैसे इंटर कर देंगे इसके बाद हम लोगों को सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। सबमिट पर जैसे हम क्लिक कर देंगे इसके बाद पेई जो है ऐड हो जाता है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर करें।